30-40% तो माल कम ही आए मतलब जो बड़ा बड़ा ट्रक आता है वो नहीं आए वही हो हरतल की है ना वो लोग ने पबलीक ने इसके लिए अब बड़ा मतलब अभी रेट बढ़ गये सब का ना मतलब माल कम है कॉंटिडी कम है तो कस्टमबर तो उतने ही आने वाले तो रेट वही ना बढ़ गया उसके वज़े से लेकिन उतना फरक नहीं रेट में पढ़ा है बड़ा बड़ा ट्रक आया यह नहीं मतलब जो आता है छोटा-छोटा गाडी में लेखे आते वही लेक्ष्ञ अभी सोचना मंगते हैं लेकिन इसमें गाडी वाले का भी नुक्सान होने वाला है कि द्राइवर कोई निकलते हैं अभी दो दिन पहले तक तो मंडिक अंदर सारी पूर्ती पूरी हो रही थी और सब्जी बहुत मंदे थी क्योंकि सीजन चल रहा है सब्जी सब आ रही है लेकिन ये कल से जो ट्रकों की अरताल हुई है इससे बहुत जादे असर पड़ रहा है जो बड़ी गाड़ी है कहीं से भी नहीं आ रही है चोटी गाड़ी है तो नेखलुआया तो ये जंता के लिए एक बहुत बड़े संकट बन जाएगा क्योंकि सब्जी के बिना और रासन के बिना काम नहीं चलता सब्जी के दाम जो बाहर से आने वाली सब्जी है वो आई नहीं है जब वो सब्जी नहीं आएंगे तो दाम तो बढ़ें गई कुछ सब्जी खतम हो चुकी है मंडी के अंदर जो भाहर से सब्जी आने वाली है जो लोकल सब्जी है जिने किसान थोड़ा बहुत कोई ट्रेक्टर द्वारा या किसी कोई अपने टंपू के द्वारा भेज़ देता है तो तो आ रही है लेकिन जो भाहर से आने वाली सब्ज झालाइ झालाइ